Hello everyone, this is Dr.Jeevesh yadav. तो QNA सेशन के पार्ट एट में आपके जो क्वेश्चंस मेरे Instagram पेज के ऊपर आए थे उनके तो मैं आंसर यहाँ पे दूंगा ही दूंगा, और दो जो कमेंट्स हैं वो भी मैंने इस QNA सेशन में ऐड किया है। तो जिन भी बच्चों को अपने AACCC counselling से रिलेटेड कुछ भी क्वेरीज पूछना है वो मेरे Instagram पेज वैद्य जीवेश यादव के ऊपर मैसेज करके अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। मैंने ऑलरेडी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा रखा है। ओके, तो जो भी क्वेश्चंस हैं ज़रूर पूछना, ठीक है। अगर आपको कुछ भी डाउट होता है, क्योंकि काउंसलिंग है, बहुत ज़्यादा इसमें ध्यान रखने की आपको ज़रूरत होती है, ठीक है, चीज़ों को लेकर के। नाउ स्टार्ट करते हैं अपन। सबसे पहले यहाँ पे पूछा गया है, इनका क्वेश्चन है, how to participate in other state PG counselling. I am from MP and I want to attend Karnataka and Maharashtra state counselling, please guide me in detail detail कि मैं कैसे वहाँ के प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकता हूँ। तो देखो, जितने भी बच्चे हैं ये वीडियो ज़रूर देख रहे होंगे, ठीक है। तो ये वीडियो में मैं प्रॉपर आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप स्टेट काउंसलिंग अदर स्टेट्स की कैसे अटेंड कर सकते हो, और या फिर अदर स्टेट्स के जो प्राइवेट कॉलेजेस है या गवर्नमेंट कॉलेज है वहाँ कैसे आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। इनकेस जैसे कि ये एमपी के हैं तो कर्नाटका के कॉलेज में या फिर महाराष्ट्र के कॉलेज में कैसे एडमिशन ले सकते हैं और वहाँ की स्टेट काउंसलिंग कैसे अटेंड कर सकते हैं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो इसी क्वेश्चन को मैं एक एग्जांपल के थ्रू आप लोगों को बताऊंगा ताकि चीज़ें क्लियर हों। ओके, पहली चीज़ है, आप दूसरे स्टेट की स्टेट काउंसलिंग कैसे अटेंड कर पाओगे, तो ये थोड़ा मुश्किल चीज़ है। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियोस में बता रखा है, बट फिर भी मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ, बहुत थोड़ा मुश्किल है, बट हो सकता है, ये भी पॉसिबिलिटी है। अब कैसा पॉसिबिलिटी है ये मैं बता रहा हूँ। अब एग्जाम्पल के लिए अपन बात करते हैं कर्नाटका में। कर्नाटका के विषय में बात करते हैं, समथिंग थाउजेंड के अराउंड सीट होगा, ठीक है। तो वन थाउजेंड के अराउंड सीट है वहाँ पे, ठीक है, प्लस भी हो सकता है उसी के अराउंड कुछ समथिंग। तो वही है कि वन थाउजेंड के अराउंड पीजी की सीट्स हैं। वहाँ कैंडिडेट्स कितने लोगों ने AIAPGET एग्जाम दिया, सिर्फ कर्नाटका के बारे में बात कर रहे हैं अभी, ठीक है। वहाँ की आप काउंसलिंग कैसे अटेंड करोगे, ये पूरा एग्जाम्पल समझोगे समझ में आ जाएगा। ये सारी स्टेट के लिए लागू होगा, ऐसा नहीं सिर्फ कर्नाटका के लिए, सारे स्टेट्स के लिए लागू लागू होगा जो मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ। तो वही है कि वन थाउजेंड समथिंग वहाँ पीजी की सीट्स हैं। वहाँ लगभग जो कैंडिडेट्स हैं, कितने कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिलाया, समथिंग थ्री थाउजेंड के अराउंड कैंडिडेट ने AIAPGET एग्जाम दिलाया। अब थ्री थाउजेंड में से समथिंग सिर्फ वन थाउजेंड ही क्वालिफाई कर पाए। तो क्वालिफाई जो रैंक था, जैसे फिफ्टी परसेंट परसेंटाइल था जनरल के लिए, forty percent for category reserve category, ये जो है सिर्फ वन परसेंट ने ही क्वालिफाई कर पाया। सॉरी वन परसेंट बोलता हूँ, वन थाउजेंड लोगों ने ही क्वालिफाई कर पाया। अब वन थाउजेंड लोगों ने क्वालिफाई कर पाया। अब इसमें क्या हुआ, AACCC की काउंसलिंग हुआ तो लगभग मान के चलो उसमें से पाँच सौ लोगों ने सेंट्रल की सीट ले ली, ठीक है, जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट है उनकी सीट ले ली। बच कितने गए? पाँच सौ, ठीक है। उनके स्टेट में कितने सीट्स हैं? लगभग हज़ार के अराउंड सीट है। अब हज़ार के अराउंड सीट है तो स्टेट काउंसलिंग कंडक्ट हुआ। स्टेट काउंसलिंग कंडक्ट हुआ तो बच गए जो पाँच पाँच सौ जो क्वालिफाई किए थे जो और बच्चे, पाँच पाँच सौ ने तो सेंट्रल की सीट्स ले ली, ठीक है। तो उनका तो अब सिंपल सी बात है स्टेट मन में ही नहीं है, तो जो बच गए पाँच सौ उन बच्चों ने स्टेट काउंसलिंग अटेंड किया। अब पाँच सौ सीट्स जो हज़ार जो सीट्स थी स्टेट की उसमें से पाँच सौ सीट तो भर गया, बच गए कितना? पाँच सौ सीट, ठीक है, फाइव हंड्रेड सीट्स बचे। अब 500 जो सीट्स बचे उसके लिए क्या कट ऑफ को गिरा देंगे? नहीं, कट ऑफ को नहीं गिराते। उस कंडीशन में जो 500 सीट्स हैं वो क्या लैप्स हो जाएंगे? बिल्कुल भी नहीं, लैप्स भी नहीं होते। तो क्या होगा उस सीट्स का? तो वो सीट्स के लिए last round, mop up round के बाद का जो राउंड होता है, ऐसा बोल सकते हो, एक राउंड जो है कंडक्ट किया जाता है जिसमें अदर स्टेट के जो बच्चे हैं उनको पार्टिसिपेशन के लिए बुलाया जाता है। उसमें अदर स्टेट्स के जो बच्चे रहते हैं वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वो आपका लास्ट एंड लास्ट राउंड होता है, उसमें अदर स्टेट्स के बच्चे आते हैं, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कराते हैं और उनको वो सीट्स अलॉट होते हैं जो बचे हुए सीट्स हैं। अगर वहाँ के स्टेट के जो बच्चे हैं वो अगर वो सीट्स को क्या है उन लोग क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, ठीक है, और सीट्स ज़्यादा हैं, तो उस कंडीशन में ये जो राउंड है वो कंडक्ट किया जाता है। तो ये जो राउंड है उसमें आप पार्टिसिपेट करके आप स्टेट के थ्रू जो है मेनली एडमिशन ले सकते हो। और ये चांसेस रहता भी है और नहीं भी रहता है कि जो लास्ट राउंड है जो अदर स्टेट्स के जो बच्चों के लिए रहता है वो कंडक्ट हो या ना भी हो। और देखो कई बार होता भी है कई बार नहीं होता है, लेकिन लास्ट मोमेंट जो रहता है उसमें क्या होता है, अधिकतर प्राइवेट्स जो कॉलेज होते हैं उनके ही सीट्स रहते हैं। स्टेट काउंसलिंग के बारे में ही अभी तक मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। स्टेट काउंसलिंग जो हो रहा है तो उसमें भी अगर अदर स्टेट वालों के लिए अगर होता है तो मोस्ट ऑफ द चांसेस रहता है कि एक आध दो सीट हो गवर्नमेंट के, बाकी प्राइवेट कॉलेज के प्राइवेट ही सीट्स वहाँ पे बचे रहते हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी फ़ीस ज़्यादा रहती है इस वजह से। सेकंड थिंग, अब यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन का तो मैंने आंसर दे दिया कि अदर स्टेट की काउंसलिंग कैसे अटेंड कर सकते हो, तो वही है कि उन लोग मॉपअप राउंड में अगर सीट बचे है तब उन लोग जो है मॉपअप राउंड के बाद में भी एक राउंड कंडक्ट करते हैं। उस राउंड अगर वो कंडक्ट होता है तब जा कर के आप अदर स्टेट के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, रेगुलरली जो स्टेट काउंसलिंग है उसके पूरा जो है वेबसाइट के ऊपर विजिट करना पड़ेगा, आपको देखते रहना पड़ेगा कि कब कौन सा कौन सा राउंड हो रहा है और मॉपअप राउंड के बाद में भी अलग से राउंड जो है कंडक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है, तो वो आपको पता चलता है, तभी जाके पता चलेगा। और ये मान के चलो पूरा काउंसलिंग प्रोसेस का सबसे लास्ट प्रक्रिया होता है जिसमें आपको चांसेस रहते हैं। सेकेंड क्वेश्चन था आपका यहाँ पे कि प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन कैसे मिल सकता है। तो प्राइवेट कॉलेज में आपको एडमिशन अगर चाहिए भी तो डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग के थ्रू ही मिल सकता है, ओके, अदर स्टेट्स के। अगर आपके स्टेट में है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अदर स्टेट के अगर आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग के ही थ्रू मिल सकता है, अदरवाइज़ और कोई ऑप्शन नहीं, क्योंकि फिफ्टी परसेंट परसेंटाइल जो रहता है उसमें आपका ये चीज़ होता है।
नाउ नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। तो सारे बच्चों का ये डाउट आई होप क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट क्वेरी यहाँ पे इन्होंने पूछा है sir A R I four twenty five में चांसेस है गवर्नमेंट सीट क्लिनिकल में मिलने का जनरल कैटेगरी में फर्स्ट राउंड में। तो देखो फर्स्ट राउंड का अगर मैं बात करूँ तो जनरल के लिए वन ट्वेंटी फाइव समथिंग जो सीट्स हैं वो अभी ओपन हुए हैं, ऐसा समथिंग मेरे को पता चला है, ठीक है। शायद सेकेंड राउंड में वो सीट्स पूरे ओपन हो जाएँ। तो मैं ये बोलूँगा फर्स्ट राउंड में अगर आप ज्वाइन भी मतलब अगर अटेंड भी करते हो तो मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, कोई श्योरिटी नहीं बोल सकते। लेकिन सेकेंड राउंड में थोड़ा ज़्यादा चांसेस रहेगा कि आपको क्लिनिकल या फिर नॉन क्लिनिकल जो भी है, ठीक है, सेकंड राउंड में ज़्यादा चांसेस रहेगा। तो मैं ये बोलूँगा सेकंड राउंड में जब पूरी सीट्स ओपन हो जाए तब आप जो है अप्लाई करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, फर्स्ट राउंड में थोड़ा सा कम चांसेस रहेगा। नाउ नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे इन्होंने पूछा है hello sir, my A R I is three thousand eight hundred fifty four, I am from Maharashtra, is there possibility of getting gynaecology in private और डीम यूनिवर्सिटी ऑफ महाराष्ट्र। देखो मैं क्लिनिकल सीट्स तो बोल सकता हूँ, ठीक है, कि आपको मिल जाएगा, बट ये नहीं बोल सकते कि गायनेकोलॉजी ही मिले, क्योंकि गायनेकोलॉजी जो सब्जेक्ट है पी टी एस आर उसमें बहुत ज़्यादा इस टाइम कॉम्पिटिशन है, ठीक है, और इसके सीट की जो प्राइस है वो बाकी क्लिनिकल सब्जेक्ट से भी बढ़ गई है, ठीक है। अगर आपको पता हो तो, नहीं पता हो तो मैं बता देता हूँ कि अगर अदर सब्जेक्ट्स में करोगे, ठीक है, क्लिनिकल के ही काय चिकित्सा हो गया, अदर सब्जेक्ट जो हो गया पंचकर्म वगैरह हो गया, तो उसमें लगभग आपका जो डीम यूनिवर्सिटी है, ठीक है, जहाँ तक मुझे पता है फाइव पॉइंट सिक्स नहीं फाइव पॉइंट सिक्सटीन ऐसे समथिंग के अराउंड रहता है, यानी कि सिक्स लाख के अराउंड रहता है पर ईयर जो फीस है वो। और वही है कि गायनेकोलॉजी में थोड़ा सा और शायद इंक्रीज़ हो सकता है वो, ठीक है, वही पाँच दस हज़ार ऐसा समथिंग या पचास हज़ार के अराउंड, तो ऐसा समथिंग जो है डीम यूनिवर्सिटीज़ का फ़ीस रहता है। तो आपको कंफर्म नहीं बोल सकते कि मिल जाएगा, ठीक है, पर आप ट्राई करके देख सकते हो, चांसेस हैं कि क्लिनिकल सीट मिल जाए। नाउ नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। तो इन्होंने पूछा good evening sir, if A I P G T all India rank is eight thousand nine hundred thirty, A W S rank is one thousand eighty seven, is there chances to get government seat in first round counselling? नहीं, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में चांसेस नहीं है कि आपको गवर्नमेंट सीट मिल पाए, प्राइवेट कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है सर अगर महाराष्ट्र स्टेट रजिस्ट्रेशन कराना हो तो उसके लिए ऑल इंडिया की ऑल इंडिया की करने की ज़रूरत नहीं है ना, ठीक है। तो देखो हाँ बिल्कुल, अगर देखो महाराष्ट्र का स्टेट काउंसलिंग आप अटेंड करना चाहते हो तो वो प्रॉपर जो है स्टेट काउंसलिंग का अलग से वेबसाइट है, ठीक है, जो, जो मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है, तो उस साइट के ऊपर विजिट करके आप स्टेट काउंसलिंग ज्वाइन कर सकते हो, आपको डबल ए ट्रिपल सी के रजिस्ट्रेशन कराने की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन आपको क्या है डबल ए ट्रिपल सी के थ्रू अपने ही स्टेट में चाहिए, पंद्रह परसेंट जो सीट रहता है डबल ए ट्रिपल सी के पास, उसके थ्रू अगर आपको चाहिए तो उस कंडीशन में आप जो है डबल ए ट्रिपल सी का रजिस्ट्रेशन करा सकते हो ऑल इंडिया कोटा के लिए। अदरवाइज़ आपको क्या है स्टेट कोटा में ही आपको स्टेट का ही कराना है तो एटी फाइव परसेंट जो आपका सीट है उसके लिए तो आप स्टेट का अलग से पोर्टल होता है उसी के ऊपर रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। दोनों के जो रजिस्ट्रेशन होता है वो अलग अलग होते हैं, ठीक है, एक ही रजिस्ट्रेशन नहीं होता, दोनों का अलग अलग होता है। ओके, स्टेट का स्टेट के पोर्टल में होगा और जो ए आई पी जी टी है, ठीक है, मतलब सॉरी जो आपका डबल ए ट्रिपल सी है ऑल इंडिया कोटा है उसका आपका डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पे होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है hello sir, if rank is AIAPGET ten thousand three hundred fifty then get round C private private लग सकता है। तो यहाँ पे देखो प्राइवेट कॉलेजेस के चांसेस हैं, ठीक है, बट वही है कि लास्ट राउंड में आपको जो है चांसेस रहेगा, ठीक है, वो भी मॉप अप राउंड में, क्योंकि last time mop up round में इस रैंक में मिला था, ठीक है, वो भी नॉन क्लिनिकल सीट जो है वो जो है मिला था। तो इस कंडीशन में आप वही है कि प्राइवेट कॉलेज के चांसेस हैं, बट वही है कि mop up round third round आपको डबल ए ट्रिपल सी का खेलना पड़ेगा, तब जाके आपको पता चलेगा। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेरी यहाँ पे इन्होंने पूछा है ए आर आई जो रैंक है वो five five hundred seventy seven है, O B C rank two thirty three है, any chances for government seat? बिल्कुल आपको गवर्नमेंट सीट मिल जाएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो इन्होंने पूछा है hi sir good evening, I wrote AIAPGET exam, I score is one fifteen mark, my category is general category, I am not eligible, but is there chances to possibility of decrease cut off mark for payment seat, should write exam next year. ठीक है, तो देखो मैं ये बोलूँगा बहुत कम चांसेस हैं, ठीक है, कि प्राइवेट कॉलेजेस के जो कट ऑफ है वो डिक्रीज़ हो करके, ठीक है, मतलब जो डबल ए ट्रिपल सी ने जो कट ऑफ एक बार जारी कर दिया ना, मतलब एन टी ए ने, sorry double A triple C बोलता हूँ, एन टी ए ने जो कट ऑफ जारी कर दिया है ना कि fifty percent for general and forty percent for reserve category, तो वो बहुत कम चांसेस हैं। मैं यही बोलूँगा कि नेक्स्ट ईयर के लिए आप प्रॉपर प्रिपेयर करो, ठीक है, इसके लिए आप मेरी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो, Dr.Jeevesh yadav ऑनलाइन क्लासेस, ठीक है, इसमें मैं प्रॉपर आपका जो है हेल्प करता हूँ, ठीक है, स्टडी मटेरियल्स भी आपको प्रोवाइड होते हैं, प्रॉपर टेस्ट सीरीज होते हैं, प्रॉपर क्लासेस होते हैं, रिकॉर्डिंग्स भी आपके पास अवेलेबल रहती है, और मेरे हिसाब से सबसे चीपेस्ट चीपेस्ट जो प्राइस है उसमें आपको ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। तो मैं ये बोलूँगा जिन भी बच्चों को, ठीक है, इनके अलावा जिन भी बच्चों को ऐसा लग रहा है कि हमारा जो रैंक है वो कम आ रहा है या फिर हमें जो है वापस जो है गवर्नमेंट ही सीट चाहिए, वो भी अच्छे कॉलेज में, ठीक है। तो उन लोगों को मैं ये बोलूँगा एटलीस्ट एक बार ज़रूर जो है आप लोग क्लासेस ज्वाइन करके देखना, ठीक है। क्योंकि जो अपन क्या है उतना ज़्यादा पीजी में नहीं पढ़ना है, ठीक है, सेलेक्टेड चीज़ें पढ़नी है और वहीं से ही क्वेश्चंस पुटअप होंगे, ठीक है। तो उसको आपको पढ़ना है, किस मेथड से पढ़ना है, वो सारी चीज़ों को जो है मैं अपने क्लासेस में बताता हूँ। जैसे कि आप एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हो, सिर्फ मैंने क्रैश कोर्स लिया था और क्रैश कोर्स में तीस से ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन दिया था, ठीक है। जिन लोगों को पता होगा उन लोगों को तो पता होगा, जिन लोगों को नहीं पता उनको मैं बता रहा हूँ। सिर्फ क्रैश कोर्स लिया था, उसमें तीन सॉरी ढाई सौ के अराउंड बच्चे थे, ठीक है। ढाई सौ में से समथिंग दो सौ बच्चों ने अपेयर किया था और दो सौ बच्चों को सिर्फ सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा मैंने three to four month, three month, only three month अच्छे से पढ़ाया था, तो उन लोगों ने समथिंग तीस बच्चे जो है वो सेलेक्ट हुए थे, ठीक है। तो आप समझ सकते हो, अगर आप पूरा जो कोर्स है अगर वो करते हो तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरे हिसाब से मैं जो बता रहा हूँ अगर वो कर रहे हो तो आपका पूरा जो है सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो मैं ये बोलूँगा सारी चीज़ें जो है आपको अवेलेबल की जाती हैं जब आप मेरे क्लासेस ज्वाइन करते हो तो, ठीक है। और वो ये कि आपको जो इंटरव्यूज़ हैं वो भी आपको अवेलेबल किए जाएंगे जो टॉपर्स हैं उनके, ताकि आपको गाइडेंस मिल सके कि कैसे करके आपको जो है स्ट्रेटजी आपकी बनानी है। तो जो भी बच्चे हैं मैं उनको बता देता हूँ, ठीक है, कि Dr.Jeevesh yadav ऑनलाइन क्लासेस जो है वो आपको ज्वाइन कर सकते हो। ब्रह्मास्त्र टू पॉइंट एट जो बैच है वो लॉन्च हो चुका है, ओके। मैं उसके लिए क्या करना है, तो उसके लिए आपको जो है मेरे को मैसेज करना है। आप कहाँ पे मैसेज कर सकते हो, आप मेरे को Instagram के ऊपर भी मैसेज कर सकते हो, या फिर मेरा telegram channel वैद्य जीवेश यादव, वहाँ पे मैंने अपने नंबर भी दे रखा है, ठीक है, नाइन थ्री वाला, नाइन थ्री डबल नाइन, इसके ऊपर आप जो है मेरे को व्हाट्सअप में मैसेज कर सकते हो जो भी क्वेरीज हैं पूछने के लिए, ठीक है, कि आपको अगर क्लासेस ज्वाइन करनी है तो उस कंडीशन में, ओके। बाकी ऐसा है कि कुछ भी काउंसलिंग से रिलेटेड क्वेरीज तो आप सिर्फ Instagram में ही भेजो, बाकी और कुछ भी क्लासेस वगैरह से ज्वाइन वगैरह करना है तो उस कंडीशन में आप मेरे को बिल्कुल मैसेज वगैरह कर सकते हो व्हाट्सअप वगैरह में। नाउ नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेरी यहाँ पे है इनका, हेलो सर, सर मेरा रैंक जो है दो सौ दस है, अ, हम गवर्नमेंट कॉलेज हैं, चाहे हमें गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए, तो प्राइवेट से नहीं करना था, बट रजिस्ट्रेशन करने में हमसे गलती, गलती से चॉइस में सिर्फ ऑल इंडिया गवर्नमेंट एडेड ही सेलेक्ट किया है। अ, उसमें कौन से कॉलेज आते हैं सर, उनके फ़ीस भी ज़्यादा होते हैं क्या, एंड कोई ऑप्शन है चेंज करने का? अब अब फाइनल फ़ीस भी सबमिट कर दिए हैं, तो हमें सर प्लीज़ रिप्लाई दे दीजिए। तो ये देखो मैं आपको बता देता हूँ, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज भी जो होते हैं उसमें भी गवर्नमेंट के हिसाब से ही फ़ीस रहता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा फ़ीस रहता है। मैं ये बोलूँगा कि गवर्नमेंट एडेड कुछ कॉलेज जो होते हैं वहाँ पे आपको स्टाइपेंड भी प्रोवाइड किया जाता है, तो डरने वाली बात नहीं है। बाकी चेंज करने का जो ऑप्शन है शायद मे बी सेकेंड राउंड में आपका आ पाए, तो सेकेंड राउंड में आप एक बार ट्राई करके देख लेना, ठीक है। बाकी फर्स्ट राउंड में अगर आपने फाइनल लॉक कर दिया है तो चांसेस नहीं है कि आप उसको चेंज कर सको, ठीक है। सेकेंड राउंड में आपके चांसेस रहेंगे कि आप चेंज कर सकते हो।
ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेरी यहाँ पे इनका है, सर ऑल इंडिया रैंक 1615 है, ई डब्ल्यू एस 274 है। यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि काउंसलिंग के लिए भरना चाहिए या नहीं, प्लीज़ आप बता दीजिए, कल लास्ट डेट है। तो देखो मैं ये बोलूँगा फर्स्ट राउंड में मत भरो, सेकंड राउंड में आप जो है सेकंड राउंड की जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तब आप जो है भरना, ठीक है, क्योंकि उसमें पूरे सीट्स ओपन हो जाएंगे और आपको मिल जाएगा मेरे हिसाब से, ठीक है, सीट्स भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन सेकंड जो राउंड रहेगा उसमें पूरी जब सीट्स ओपन हो जाएंगी तो आपको ज़्यादा चांसेस रहेगा, ठीक है। तो वही है कि अगर ऐसा है कि मन में आपने है कि नहीं मैं फर्स्ट राउंड भी कर लूँ ऐसा करके, पर फर्स्ट राउंड का करने के बाद में आपको सेकंड राउंड में आप जब जाते हो तो फ्री एग्जिट नहीं रहेगा, ठीक है। अगर आप सीधा सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन करा रहे हो तो आपको फ्री एग्जिट मिलेगा। तो इसी वजह से मैं बोलूँगा सेकंड राउंड में जब सारी सीट्स खुल जा रही हैं तब आप भर लो, तो आपको चांसेस है ज़्यादातर, ठीक है। लेकिन वही है फर्स्ट राउंड में कुछ सीट्स ही जहाँ तक मैंने देखी है वो ओपन हुई हैं, अगर वहाँ पे करोगे तो सेकंड राउंड के जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो सेकंड राउंड में जो आपको मिलेगा, दोनों भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड राउंड भी मिल सकता है। तो सेकंड राउंड में वही है कि आपको जो इंस्टीट्यूट मिला रहेगा वहाँ जा करके आपको एडमिशन को कैंसिल कराना पड़ेगा। अगर आपको ऐसा टाइप है कि हाँ आपने फर्स्ट राउंड में फिलअप कर दिए, फॉर्म भर दिए हैं, तो उस कंडीशन में वही है कि आप सेकंड राउंड में न्यू चॉइस फिलिंग वगैरह करके आपको सेकंड राउंड में मिल तो जाएगा, ठीक है, गवर्नमेंट। पर वही है कि अगर इन केस ऐसा है कि आपको पसंद नहीं आ रही है, प्राइवेट ही मिल गया, तो आपको वो कॉलेज में विजिट करना पड़ेगा और उस कॉलेज में विजिट करके आपको एडमिशन को कैंसिल कराना पड़ेगा, ठीक है। तो वो हो सकता है, तो आप देख लो आपको कैसा करना है तो, ठीक है। बट वही है कि सेकेंड राउंड में चांसेस ज़्यादा है आपका। नाउ नेक्स्ट क्वेरी को अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है, hello sir, I have I have one ninety five mark, A R I is four four thousand eight hundred twenty six, O B C rank is two thousand one hundred forty two, sir can I get clinical seat in private college in Maharashtra? Chances है, ठीक है, आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाए महाराष्ट्र में, ठीक है, उसके लिए स्टेट काउंसलिंग में आराम से मिल जाएगा मेरे हिसाब से, ठीक है। जब आप महाराष्ट्र स्टेट के हो तो स्टेट काउंसलिंग जब अटेंड करोगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको क्लिनिकल सीट मिल जाए। नाउ नेक्स्ट क्वेरी की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है, हेलो सर, मैं myself Kumar C, S C category, I have doubt, non refundable also require to pay eleven thousand, I thought non refundable is a one thousand, please clarify sir. देखो नॉन नॉन रिफंडेबल जो है ना वो आपका एक हज़ार ही है, ठीक है, जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है। जो दस हज़ार रुपये आपने जो पे किया है ना वो रिफंडेबल फ़ीस है, वहाँ पे उन्होंने इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में साफ साफ लिखा है, तो दस हज़ार रुपये बस ये है कि जो काउंसलिंग की जो प्रोसेस है, ठीक है, उसमें आप कुछ गलती मत करना। उसके लिए मैंने एक वीडियो बना दिया है कि क्या क्या गलती करोगे तो आपका सिक्योरिटी मनी जो है वो जब्त हो जाएगा, वो गलती बस मत करना, ठीक है। तो आपको आपको फ़ीस जो है, पैसा जो है वो जब काउंसलिंग ख़त्म हो जाएगा उसके बाद में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो वो दस हज़ार ही है, एक हज़ार सिर्फ रजिस्ट्रेशन है जो नॉन रिफंडेबल है।
Now next query की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है सर केसी की प्राइवेट कॉलेज की सीट मिलेगी? ए आर आई रैंक इन्होंने बताया कि फोर थाउजेंड टू है, मार्क जो है टू टू ज़ीरो एट है इन महाराष्ट्र। इन्होंने ये पूछा है ऑल इंडिया प्राइवेट कॉलेज में पंद्रह परसेंट कोटा की admission double A triple C के थ्रू नहीं होती में, ठीक है। तो देखो ऑल इंडिया के प्राइवेट कॉलेज के भी पंद्रह परसेंट की जो सीट है उसकी भी admission double A triple C के थ्रू ही होती है, ठीक है। ये मैं प्रॉपर हर बच्चों को क्लियर कर देना चाहता हूँ कि प्राइवेट कॉलेज के जो पंद्रह परसेंट सीट है, ऐसा है कि पहले ऐसा नहीं होता था लेकिन अब ऐसा होता है, ठीक है, कि पंद्रह परसेंट जो सीट है जो प्राइवेट कॉलेज है उनका भी डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग के थ्रू ही फिलअप होती है। तो ये आपको बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ कि होगी ही होगी, ठीक है, पंद्रह परसेंट सीट। और यही है कि यहाँ पे आपका जो है वो ये प्राइवेट कॉलेज में आपको सीट तो मिल जाएगी, वैसे मैंने पहले भी QNA में आपको बताया था, ठीक है, तो प्राइवेट कॉलेज में आपको सीट तो मिल जाएगी। और वही है पंद्रह परसेंट सीट प्राइवेट कॉलेज की डबल ए ट्रिपल सी के थ्रू ही फिलअप होगी, ये भी कंफर्म है। Now next query को अपन आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने पूछा है सर अभी और सीट ऐड होगी क्या, अभी तो बस वन ट्वेंटी थ्री दिखा रहा है जनरल की, तो सेकंड राउंड में आप एक बार चेक करना, ठीक है, मे बी ऐड हो सकती है, ठीक है, क्योंकि सेकंड राउंड में सारे इंस्टीट्यूट जो मोस्ट ऑफ द अभी जो जिनको फर्स्ट राउंड में नहीं मिला है वो शायद सेकंड राउंड में सारे जो उनकी सीट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे, तो सेकंड राउंड में आप एक बार चेक कर लेना, ठीक है, वहाँ पे आपके शायद बढ़ सकते हैं। Now next query को अपन आगे बढ़ते हैं। तो इन्होंने पूछा है सेकेंड राउंड में फ्रेश चॉइस का क्या मतलब है, क्या फर्स्ट राउंड वाले सब्जेक्ट जो हमने चॉइस किए थे उनको ही वापस जो है दोबारा सेकंड राउंड में नहीं भर सकते क्या करके? बिल्कुल भी नहीं भर सकते, ठीक है, क्योंकि ये काउंसलिंग की पॉलिसी में इंफॉर्मेशन बुलेटिन में साफ साफ रूल एंड रेगुलेशन में लिखा हुआ है, ठीक है, कि फर्स्ट राउंड में जो आपने चॉइस फिलिंग किया है वो सेकेंड राउंड में एज इट इज़ नहीं कर सकते। ओके, ये बात अलग है, फर्स्ट राउंड में जो आपने इंस्टीट्यूट में जो डाला था वो आपको ऊपर नीचे करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये मैं बोलूँगा कि ये रूल में लिखा है, ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन का मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया है, उसको आप देख सकते हो, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि फर्स्ट राउंड में अगर आप चॉइस फिलिंग कर रहे हो तो सेकंड राउंड में आपको फ्रेश चॉइस फिलिंग ही करना पड़ेगा, वही सेम टू सेम कॉपी नहीं कर सकते। ओके, ये रूल रेगुलेशन में लिखा हुआ है। Now next query को अपन आगे बढ़ते हैं। तो आज का लास्ट क्वेरी यहाँ पे अपन देखते हैं। तो do do we have to pay again and again for the choice filling for each alternate round? नहीं, आपको सिर्फ एक बार पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, बार बार आपको जो पैसा है वो पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। अगर आपने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कराया है तो सेकंड राउंड में आपको फ़ीस पे नहीं करना पड़ेगा सेकंड राउंड के लिए, ठीक है। अगर आपने सेकंड राउंड में कराया है तो थर्ड राउंड के लिए आपको पे नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका Fees again and again pay नहीं करना पड़ता है। तो आई होप मैंने सारे क्वेरीज के आंसर्स आप लोगों को दे दिए हैं। फिर भी किसी को भी कुछ भी क्वेश्चन पूछना हो, बिल्कुल मेरे इंस्टाग्राम पेज के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, आपके क्वेरीज के जवाब मैं ज़रूर दूंगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।